प्यारे मित्रों, बहुत महत्वपूर्ण विषय, चक्रों को जागृत कैसे करें। हमारे साधना मार्ग में सबसे ज़्यादा जो समस्या आती है वो यही आती है साधकों को कि हम अपने चक्रों को जागृत कैसे करें, क्योंकि लोग जो हैं सीधे बैठ के ध्यान करने लगते हैं और वो जब निराश हो जाते हैं करते करते और उनको उस बात का लाभ नहीं मिलता, उस मेहनत का लाभ नहीं मिलता, तो वो एक तरह से विमुख हो जाते हैं। और ऐसी स्थिति में जब लोगों को सफलता नहीं मिलती तो ऐसी स्थिति में क्या करते हैं लोग कि निराश हो जाते हैं और फिर वो <clears throat> जो दूसरे लोग हैं जो समाज में एक घात लगाए बैठे हुए हैं हमारे समाज में, जो दूसरे धर्म के लोग हैं, कोई कहता है जी आप हमारे डेरे में आ जाओ, वहाँ पे गुरुजी आपको जाते परमात्मा के दर्शन करा देंगे। कोई कहता है हमारे डेरे में आ जाओ, आप जाते सिद्ध हो जाओगे। कोई कहता है जी नहीं हमारे डेरे में आप आओ, सबको छोड़ दो। और वो सारे के सारे हमारी सनातन परंपरा का विरोध करने लगते हैं। ऐसा समाज में एक बहुत बड़ा षड्यंत्र चल रहा है इस समय। देखिए साथियों, जो आपकी साधना है, जो आपका दृढ़ निश्चय है, वो एक बहुत बड़ा रोल अदा करता है। जो साधना है आपकी, जो आपके अंदर जो दृढ़ निश्चय है, जो पूर्ण विश्वास है परमात्मा के ऊपर, वो एक बहुत बड़ा रोल अदा करता है आपकी साधना में, आपके ध्यान में, आपके क्रियाओं में। जब तक आपके अंदर दृढ़ निश्चय नहीं होगा, जब तक आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सोच से ही सब कुछ होता है। अगर आपकी सोच पॉजिटिव है तो आप सारे पॉजिटिव काम करेंगे। अगर आपकी सोच में ये आ गया कि नहीं भाई मैंने तो, मेरे से तो होगा नहीं, तो आप उस काम को कभी भी जीवन में कर ही नहीं पाओगे। यानी कि युद्ध लड़ने से पहले अगर आपके मन में ये आ गया कि भाई मैं तो युद्ध हार जाऊंगा, मेरी शक्ति नहीं है, तो आप निश्चित हार जाओगे। प्यारे साथियों, एक छोटा सा और मैं यहाँ पे वर्णन करूंगा कि सोच से ही सब कुछ होता है। सोच से ही सब कुछ होता है। और तो और सोच से ही शरीर को व्यक्ति त्यागता है। मृत्यु भी आती है तो वो भी सोचने से आती है, सोच से आती है। जब व्यक्ति, व्यक्ति के मन में ये बात आ जाती है कि भाई अब तो मेरा जीना संभव नहीं है, मेरा शरीर साथ नहीं दे रहा, अब ये मेरा शरीर छूट जाएगा, अब इस शरीर की मृत्यु हो जाएगी, जब आदमी के मन के अंदर ये गलानी भरा उसके मन में विचार आने लगता है, क्योंकि मैं तो इसको गलानी कहूँगा, क्योंकि जो व्यक्ति अपने शरीर से जब तक मोह नहीं है, जब तक आप कुछ भी नहीं इसके लिए कर पाओगे, ना ही इसको निरोग रख पाओगे, ना ही इसको आध्यात्मिक मार्ग पर ले जा पाओगे, और ना ही शरीर को आप संसार के किसी लायक छोड़ोगे।
तो ऐसे विचार अपने मन में कभी मत आने दे। देखिए, मेरी वीडियो को सभी वर्ग के लोग देखते हैं, सभी उम्र के लोग देखते हैं। मैं आप सबसे ये विनती करूंगा कि पॉजिटिव सोच रखिए, सार्थक सोच रखिए। अगर सार्थकता आपके जीवन में नहीं है तो आप किसी भी मार्ग पे सफल नहीं हो पाओगे। तो साथियों, मेरा कहने का भाव ये था कि जो आज समाज के अंदर लोग घात लगाए बैठे हुए हैं, आप उनके चंगुल में मत फंसना। वे जो जाल है बहुत, वो आत्म कल्याण के मार्ग से बहुत दूर ले जाना वाला उनका सारा ढर्रा है। वे सिर्फ ये कहते हैं आपको, जितने भी लोग आज मिलेंगे आपको 90% से भी ज़्यादा लोग यही कहेंगे कि जी बस नाम आधारा, कलयुग नाम आधारा, कलयुग नाम आधारा। भाई कलयुग नाम आधारा वो ठीक है, लेकिन आपके पास में कुछ, क्योंकि अगर आपकी गाड़ी के अंदर हवा ही हवा है, तेल है ही नहीं तो चलेगी नहीं। आपके टायर में अगर टायर है हवा नहीं है तो चलेगी नहीं। भाई आपको शरीर का शोधन भी चाहिए, आपको क्रियाएं भी चाहिए, तभी जाके आप उस मंजिल तक पहुंच पाओगे। जैसे मैंने पहली वीडियो में बोला था कि मात्र 33 साल की साधना में, मात्र 33 साल की साधना में आप अपने आत्म कल्याण के मार्ग को प्राप्त कर सकते हो, इसमें कोई भी संशय नहीं है। लेकिन आपको उसके लिए गुरु चाहिए और पूर्ण मार्गदर्शक चाहिए आपको। जब तक पूर्ण मार्गदर्शक यानी कि गुरु आपके पास में नहीं है, देखिए भगवान श्री राम को भी गुरु धारण करना पड़ा, आप अकेले ही धुरंधर ना बने, भगवान राम को भी गुरु धारण करने पड़े, भगवान श्री कृष्णा को भी गुरु धारण करने पड़े, देवों को भी गुरु धारण करने पड़े, राक्षसों को भी गुरु धारण करने पड़े। इस संसार में ये परंपरा है परमात्मा की ओर से कि आपको गुरु के सानिध्य में ही अपनी शक्तियों को जागृत करना है, अपने मार्ग को उस पे चलना है, उसको सफल बनाना है, प्रशस्त करना है। प्यारे साथियों, चक्र जागृति, चक्र जागृति का आज मैंने आपके सामने मैं इसको शुरू कर रहा हूं। और जब तक चक्रों के ऊपर हम आपको पूरी तरह से जो गुरु जी से मुझे मिला हुआ है पूरी तरह से मैं आपके सामने उन बातों को नहीं रख दूंगा। मैं इस सीरीज में जितने भी पार्ट बनेंगे उनको बनाऊंगा। प्यारे साथियों, chakra jagrat kase karen, सबके मन में ये सवाल आता है कि चक्रों को जागृत कैसे करें। आखिर आपके अंदर ऐसी कौन सी क्रियाएं होनी चाहिए जिनसे आप चक्र जागृत हो जाएं आपके। देखिए, बहुत से लोग कहते हैं जी हमारे चक्र जागृत हो गए हैं और हमें गर्माहट होती है या दर्द होता है या फिर सनसनाहट होती है या फिर गुदगुदाहट होती है शरीर में। बहुत से तरह के ऐसे मेरे पास में लोगों के विचार आते हैं, कमेंट आते हैं, कॉल भी आती है। प्यारे साथियों, देखिए मेरी बात को आप सत्यता के नज़र से आप देखेंगे तो आप पाओगे कि मैं सही कह रहा हूँ। प्यारे साथियों, ये सब वायु विकार हैं, क्योंकि अगर आप गृहस्थ जीवन में हैं, आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ में हमेशा रहते हैं, आपके बिजनेस भी हैं, आपके और दूसरे काम भी हैं, आपके सर पे और दूसरी जो मजबूरियां हैं आपकी, जो आपकी टेंशन है, जो आपके और दूसरे कार्य हैं वो भी हैं, और सुख संपन्नता भी है। तो आप इन सब में भी विद्यमान हैं और आप आधा घंटा एक घंटा अगर बैठ जाते हैं तो उसमें आपके आपको लगता है कि मेरे चक्र जागृत हो रहे हैं। साथियों, ये वायु विकार हैं। ज़्यादा देर बैठने से जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो नीचे से उठ के ऊपर की ओर भागती है और बैठने की वजह से, क्योंकि आपका शरीर शुद्ध नहीं है, शोधन नहीं है शरीर का, इसलिए वहाँ पे विकार उत्पन्न करती है। और इस रीति से, इस मार्ग से जो लोग बगैर शरीर का शोधन करे साधना में बैठ जाते हैं, अपने चक्रों को जगा जागृत करते हैं और लगातार प्रणव आदि का वो उच्चारण करने लगते हैं, तो ऐसे में क्या होता है कि अधिक देर बैठने से उनकी अधोमार्ग में जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो ऊपर की ओर भागने लगती है। तो प्यारे साथियों, बगैर गुरु के साधना ना करें। और आज मैं इसके विषय में आपको बताऊंगा कि चक्र जागृत करने में किन मुद्राओं का सहयोग लेना चाहिए आपको और किन अपने शरीर के किन ऑर्गनों पे आपको काम करना चाहिए, कौन से ऐसे अंग हैं जिनके ऊपर आपको कार्य करना चाहिए। प्यारे साथियों, चक्र जागृति के लिए सबसे पहले तो आपको क्या करना है, शरीर का शोधन करना है। शरीर का शोधन करना है। उसमें सुपाच्य आहार यानी कि भूख से कम भोजन करना, मैदा तली भुनी चीज़ों से बचना, उस पर विराम लगाना, मीठा कम से कम खाना, मिठाई कम से कम खाना। साथियों, दूध का सेवन, घी का सेवन थोड़ा बढ़ा देना, लेकिन जिन लोगों को कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, जिन लोगों का रक्त गाढ़ा है, ऐसे लोगों को बड़ा सोच समझ के इस आहार को लेना चाहिए। वैसे तो जब आप योग मार्ग में आते हैं तो कोलेस्ट्रॉल वगैरह की दिक्कत नहीं रहती, लेकिन फिर भी जो साधना शुरू करते हैं लोग तो उस समय तो शरीर में विकार होते ही हैं। तो ऐसे स्थिति में आपको बड़ा संभल के चलना है। साथियों, आहार की वीडियो बनाई हुई है, वो चैनल पर पड़ी है, आप देख लीजिए। दूसरी बात, कुंजल क्रिया। साथियों, कुंजल क्रिया की भी वीडियो चैनल पर पड़ी है, क्योंकि आपको अगर सर्दी का मौसम है तो आप डेली कुंजल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और गर्मी का मौसम है तो एक दिन दो दिन छोड़ के आप कर लीजिए। चमासे के मौसम में भी एक दिन छोड़ कर कर लीजिए। वैसे तो हमारे यहाँ दो ही मौसम ज़्यादातर होते हैं, सर्दी और गर्मी। तो इन गर्मी के मौसम में आप कुंजल को एक दो दिन छोड़ के करिए और सर्दी के मौसम में आप डेली भी कर सकते हैं। अगर डेली नहीं कर सकते तो एक दिन छोड़ के कर लीजिए। कुंजल करने से आपके शरीर के अंदर बहुत सारा जो कफ है आपकी सिराओं में जमा हुआ है, वो कफ उससे बाहर होगा। और जब उस शरीर के अंदर से कफ बाहर होगा तो आपका शरीर शोधन में होने लग जाएगा, शोधन होने लग जाएगा आपके शरीर का।
और जो, जो आपकी बारीक कोशिकाएं हैं, जो, जो पतली कोशिकाएं हैं, जो महीन कोशिकाएं हैं, उनके अंदर कफ जमने लगता है। उस कफ जमने से क्या होता है, आपके शरीर के अंदर कमजोरी आने लगती है, जैसे आंखों से कम दिखने लगता है, क्योंकि आंखों की जो सिराएं हैं, नसें हैं, बड़ी बारीक हैं, और जब उनके अंदर गाढ़ापन होकर जब लार गाढ़ी हो जाती है और उनके, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर तीन चीज़ बराबर घूमती हैं, खून यानी रक्त, हवा और जल। तीन चीज़ बराबर हमारे शरीर को चाहिए होती है। जिन इन तीनों में से अगर एक भी चीज़ नहीं मिलती तो वहाँ पे शरीर में विकार उत्पन्न होने लगते हैं और उसी से ही आपके लीवर में दिक्कत आती है, उसी से ही आपकी किडनी में दिक्कत आती है। यानी कि अनेक रोगों के जो कारण हैं वो कफ ही है। मैं बहुत बार इस बात पे आप लोगों को कहता हूँ कि कफ के विकारों को आप जीतिए, कुछ ऐसे भोजन करिए जैसा सौंठ है, सौंठ है, पीपल है, काली मिर्च है, ऐसी चीज़ों का आप ज़्यादा सेवन करिए जिससे कफ की निवृत्ति होती रहे और शरीर के अंदर अधिक कफ आपके जमा ना हो। तो प्यारे साथियों, एक मैं और आप जो हमने बीड़ा उठाया हुआ है, एक संकल्प लिया हुआ है कि हम एक, एक बड़े सुंदर और छोटे से आश्रम का निर्माण कर रहे हैं, जहाँ पे आके आप अपनी साधना को संपन्न कर पाएंगे। और साधना संपन्न जो है वो मेरे सानिध्य में, जो मेरे से जो भी गुरुजी ने मेरे को दिया हुआ है, जो भी आप लोगों के लिए मैं कर सकूं, मेरा ये संकल्प है कि मैं आपके लिए करूं। तो उस आश्रम का जो हम निर्माण कर रहे हैं वो शहर से बाहर और बड़ा ही सुंदर रमणीय स्थान होगा वो। उसमें आप आके अपने प्राकृतिक तरीके से प्रभु की आराधना कर सकेंगे, योग ध्यान समाधि आदि की वहाँ पे आप शिक्षा ले पाएंगे, अपने कोर्स को कर पाएंगे आप। वहाँ पे आपका भोजन, रहने की इस व्यवस्था, सारी चीज़ें होंगी। सात्विक भोजन होगा, सात्विक रहन सहन होगा, वहाँ पे सब कुछ आपका। तो इसमें जो भी आप हमें अनुदान देना चाहें तो मैं आपसे विनती करूँगा कि आप उसमें अपनी सामर्थ्य के अनुसार हमें ज़रूर अनुदान दें, ज़रूर आप हमें उसमें सहायता करें, क्योंकि आप सबकी सहायता से ही मैं कुछ कर पाता हूँ। तो आप सबके ही लिए हैं। इस आश्रम में जो भी आप अपने कष्ट कमाई का मुझे अंश देना चाहें इस आश्रम के लिए, तो वो सहर्ष दे और अपना पत्राचार का एड्रेस हमें ज़रूर दे, ताकि हम आपको पत्राचार के द्वारा सूचित कर सके कि हमें प्राप्त हुआ, और हम उसका आपको विवरण भी दे सके कि हमने आपके इस अमूल्य रतन से, इस अमूल्य आपकी कमाई से हमने कितना काम किया। प्यारे साथियों, फिर हम अपने विषय पे आते हैं कि चक्र जागृत हम कैसे करें। तो साथियों, हमारे शरीर के अंदर दस प्राण होते हैं। हमारे शरीर के अंदर दस प्राण होते हैं। जो मुख्य प्राण है वो पांच है। उसमें है प्राण, अपान, समान, उदान और व्यान। ये पांच प्राण हमारे मुख्य हैं। जो प्राण है वो हमारे, जो प्राण की, वैसे तो जो मुख्य है तो वो दो ही हैं, प्राण और अपान, क्योंकि प्राण जो है वो ऊपर की ओर बहता है और अपान जो है वो नीचे की ओर बहता है, और समान जो है वो पूरे शरीर में बहता है। तो प्राण जो है, जो मुख्य प्राण हमारा है वो बारह कलाओं से युक्त है। जो मुख्य प्राण है वो बारह कलाओं से मुक्त है, यानी कि उसमें प्राण भी हैं और उपप्राण भी हैं। तो साथियों, ये जो प्राण है, जब तक आप इनको नहीं समझ पाएंगे, जब तक आप इनको नहीं समझेंगे, तब तक आप साधना मार्ग में पूरी तरह से अग्रसर नहीं हो पाएंगे। प्यारे साथियों, प्राण, अपान, समान, उदान, व्यान, ये मुख्य प्राण है। और उप प्राण जो है नाग, कुर्रम, करकल, देवदत्त और धनंजय, ये पांच हमारे उप प्राण हैं। साथियों, इसमें जो मुख्य प्राण है वो बारह कला से युक्त है, मैं फिर से कह देता हूँ। और हृदय में प्राण की स्थिति है और गुदा मार्ग में अपान की स्थिति है। नाभि में समान है और कंठ में उदान है और आपका सब शरीर में जो है वो व्यान है। ये इन नामों से दस के दस प्राण हमारे शरीर के अंदर उपस्थित रहते हैं। तो हमें जो चक्रों को जगाने में जो सबसे ज़्यादा सहायता प्राण करता है वो है हमारा प्राण और अपान। जो अपान है वो गुदा में है और प्राण हमारा हमारे हृदय में है। साथियों, इस स्थिति में जब आप, क्योंकि जब आप साधना करते हैं, जब आप साधना के लिए बैठते हैं, जब आप शोधन क्रियाओं के द्वारा अपने सारे शरीर को स्वच्छ कर लेंगे, निरोग कर लेंगे, देखिए इसमें गौमूत्र भी बहुत सहायता करता है। आपके शरीर को शुद्ध करने के लिए गौमूत्र बहुत सहायक है, क्योंकि गौमूत्र का जो क्षारीय गुण है गौमूत्र का, आपको एक बात और बताओ, संसार में अगर सभी गुण किसी चीज में है तो वो मिट्टी में है या फिर गौमूत्र में है। दो ही चीज ऐसी है संसार में जिसके अंदर सभी धातु, सभी मिनरल्स, सभी जितने भी हमारे शरीर के लिए शुद्ध खाद्य पदार्थ हैं, वो चाहे हमें सब्जी के रूप में मिले, चाहे फल के रूप में मिले, चाहे हमें खनिज के रूप में मिले, चाहे हमें वो अन्न के रूप में मिले, साथियों इन सभी में जितना भी मिश्रण है वो सब गौमूत्र के अंदर है और जितना या फिर मिट्टी के अंदर है। तो प्यारे साथियों, गौमूत्र जो है आपके इसको शरीर को शुद्ध करने के लिए आपके लीवर को बहुत अच्छा रखता है, आपके मस्तिष्क को बहुत अच्छा रखता है। अगर आप इसको, अगर आप नासिका से गौमूत्र का नहीं पान कर पाते तो वैसे देखिए हम तो गौमूत्र से ही गौमूत्र को ही रोज नाक से पीते हैं और गौमूत्र से ही कुंजल करते हैं। साथियों, आपको मैं कहूँगा कि आप अगर गौमूत्र ज़्यादा नहीं ले सकते तो कम से कम जो देखिए, जो नहीं लेना चाहे, जो उससे भाई घृणा करते हैं उनकी तो मैं बात नहीं करता, लेकिन जो योगी है वो किसी से घृणा नहीं करता। तो साथियों, गौमूत्र जो है आप ज़्यादा भी नहीं तो 10-10 एम एल की मात्रा में आप डेली लेना शुरू करें, शाम सवेरे, सवेरे खाली पेट और रात्रि में सोते समय 10-10 एम एल अगर आप गौमूत्र लेते हैं तो आपको इससे बहुत ज़्यादा लाभ होंगे। कफ जो है शरीर से वो धीरे धीरे छटने लग जाएगा। अगर आप कोई भी शोधन नहीं कर पाते, कोई भी आप कई कहते हैं गुरुजी हमसे तो कुंजल नहीं होती, कहीं कहते हैं गुरुजी हमसे तो सूत्र नेति नहीं होती, जल नेति नहीं होती, हम क्या करें, हमारी तो उम्र होगी। देखिए, वैसे तो योग को किसी भी उम्र में शुरू किया जा सकता है, कोई योग शुरू करने की उम्र नहीं है, जब जागे जब ही सवेरा। लेकिन प्यारे साथियों, मैं फिर भी ये कहूँगा कि आप जो हैं गौमूत्र का अगर कोई भी शोधन क्रिया आप नहीं कर पाते तो गौमूत्र को दोनों समय आप लेना शुरू करिए, तो आपको धीरे धीरे शोधन क्रियाओं के जितने भी गुण हैं वो समय तो लगेगा, लेकिन वो सभी गुण आपको प्राप्त होते चले जाएंगे, इसमें कोई संशय नहीं है। प्यारे साथियों, जब हम पद्मासन या सिद्धासन या स्वास्तिकासन, किसी भी आसन में सिद्धम पद्म गुरु स्वास्तिकम, चार आसन है पतंजलि योग के अनुसार, लेकिन हठ योग में बहुत सारे आसन है। भगवान शिव ने शिव संहिता के अंदर बहुत सारे आसन कहे हैं, यानी संसार में जितनी प्रजातियां उतने ही आसन, लेकिन उनमें भी चौरासी आसन उन्होंने मुख्य कहे और उन चौरासी आसनों में भी चार आसन बड़े मुख्य हैं। सिद्धम पद्म गुरु स्वास्तिकम, चार आसनों में अगर आप लेते हैं तो भी आप योग संपन्न हो सकते हैं, योग मार्ग पे आप अग्रसर हो सकते हैं। साथियों, जब हम सिद्धासन में बैठते हैं, क्योंकि सिद्धासन सभी आसनों का राजा कहा गया, बड़ा सुगम है, तो सिद्धासन की भी हमने वीडियो बनाई हुई है, आप उसको देख लीजिए सिद्धासन में कैसे बैठना है। लेकिन आप सिद्धासन में बैठ के और अश्वनी मुद्रा, क्योंकि आपके चक्र को जगाने के लिए अश्वनी मुद्रा बहुत महत्वपूर्ण है। प्राणायाम और अश्वनी मुद्रा आपके चक्रों को जागृत करने के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और आप उसमें योनि मुद्रा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और भस्त्रिका का भी कर सकते हैं। ये दोनों तीनों क्रियाएं बहुत अच्छी हैं। प्यारे साथियों, आगे भी इस पे हम जिक्र करेंगे, आगे भी हम इसको बढ़ाएंगे और जो भी हमारे सामने जानकारी गुरु जी से आती रहेगी आपके सामने मैं रखता जाऊंगा। तो साथियों, पूरे शरीर के अंदर जो हमारे, क्योंकि जैसे जैसे आप अब ऊपर चलेंगे, जैसे जैसे आपके साथ में ऊपर जाती जाएगी, ऐसे ऐसे सभी प्राणों के बारे में मैं आपके सामने खोलता जाऊंगा। किस प्राण को सक्रिय करने से आपको क्या लाभ होता है, किस प्राण के स्थिर रहने से आपको क्या हानि होती है और किस प्राण को जागृत करने से आपको शरीर में क्या लाभ होते हैं, इन सारी क्रियाओं के ऊपर हम जिक्र करेंगे। तो साथियों, जो आपके आज हमने यहीं तक लेना है कि हम आपको प्राणों के बारे में जानकारी हो ही गई होगी, तो इसको आप थोड़ा सा सुगमता से देखिए, थोड़ा धैर्य से देखिए, आपको ज़रूर समझ आएगा। और अगले वीडियो में मैं आपको प्राणों से ऊपर हम इन प्राणों को कैसे जागृत करें, कैसे इन में आप संलग्न होकर इनकी साधना करके आप ऊपर की ओर अपने चक्रों को जागृत कर पाएंगे और कैसा आपका आहार होना चाहिए, वो सारी बातों पे हम अगले वीडियो में जिक्र करेंगे। आशा करता हूँ आज की जानकारी छोटी सी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इसको ज़रूर लोगों तक पहुँचाएँ और लोगों को भी जोड़ें। आपका बहुत बहुत।